दुनिया भी बड़ी अजीब जगह है। जब चलना नहीं सीखा था तो कोई नहीं गिरने देता था, पकड़ो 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 बच्चा गिरता है। और जब से चलना सीखा है, जब खुद चलना सीखना शुरू किया हमने, जब हम चलना सीख गए हैं, जब हमें अब चलना आ गया है, तो कदम कदम पर लोग गिराना चाहते हैं। बड़ा अजीब फार्मूला है ना। ये तो बड़ी अजीब बात हो गई वैसे कि कोई शख्स किसी शख्स को गिराना चाहे जब वो चलना सीख चुका है, और जब वो नहीं जानता था कि कैसे चलना है तो तब हर शख्स इसी कोशिश में था कि देखो वो गिर ना जाए, देखो उसे चोट ना लग जाए, देखो उसे चलना नहीं आता, देखो वो नाजुक है। इन दो फार्मूलाज में कितना फ़र्क है ना। इस फ़र्क को हमें समझने में ज़िंदगी लग जाएगी। ये है लोगों का वो धोखा जिस पर हम आज तक जी रहे हैं। और तब भी हमने ज़ोर लगाया जब लोगों ने कहा कि हाँ हाँ इसे चलना सिखाओ, पकड़ो इसका हाथ पकड़ो, इसको आगे बढ़ाओ, इसे चलना सिखाओ। तब उन्हें पता था कि जितना भी कुछ कर लें बस ये चल रहे हैं। लेकिन उस चलते चलते में हम अपनी स्ट्रेंथ को आगे लेके आते आते कितना आगे बढ़ गए कि वही लोग जो चला रहे थे, वही दुनिया जो हमें चला रही थी, वो हमसे जेलस होना शुरू हो गई। और वो इतनी जेलस हुई कि हमें गिराने के बहाने ढूँढने लगी। जब नहीं चलना आता था तो फिर ना सिखाते, हम खुद ही आहिस्ता आहिस्ता चल जाते और चलते चलते आखिर कहीं तुमसे बहुत आगे, कहीं बहुत दूर निकल जाते। तब चलना सिखा दिया और अब अब उन्हीं चलते पाँव को काटना चाहते हो, गिराना चाहते हो। उस वक्त की नज़ाकत को क्या समझा था तुमने, और आज जिस नाजुक मोड़ पे ज़िंदगी हमें लेकर आ गई है और हम खुद कोशिश करके उन चीज़ों में से चल चल के निकलना चाहते हैं, तो इसका कोई हल नहीं है, इसकी कोई अच्छाई नहीं है। हमें गिरा के दुनिया को क्या मिलता है मालूम है आपको? कि हमें गिरा के दुनिया को फ़ायदा हासिल होता है, एक मज़ा हासिल होता है, एक ठंडक सी मिलती है। उनकी मजबूती उनके चलने में नहीं है, हमारे गिरने में है। उनकी ख्वाहिश उनके ऊपर आने में नहीं है, हमें पीछे छोड़ जाने में है। उनका दिल हमें आगे लेके आने में नहीं है, उनकी तमन्ना ये है कि हम कहीं दूर पीछे रह जाएं, हमारे पाँव काट दिए जाएं।
उस बार, उस वक्त, उस लम्हे जब उन्होंने हमें कमज़ोर समझा, दिखावे के लिए लोगों को कि हाँ हम भी मोहब्बत करते हैं, चलने की राह पे चलाने लगे, चलो चलो चलो। उस टाइम तो हमारे माँ बाप थे सिर्फ जो हमें चला रहे थे, जिनका फ़र्ज़ था, जिनकी मोहब्बत थी, जिनका खलूस था, बेलौस मोहब्बत थी। लेकिन ये सिर्फ दिखावा था इनका, ये जब हमें चला रहे थे। जब अब दुनिया में अब हम, अब वक्त है कि उठ चलो, उठो, दौड़ो, दौड़ने का वक्त है, अपने लिए कोशिश करने का, अपने लिए कमाने का, अपने लिए कुछ करने का, कुछ बनाने का, घर बनाने का, सवारी बनाने का, बच्चे पालने का, कुछ खाने का, कुछ पहनने का, कुछ वक्त है जमा करने का, अच्छे वक्त के लिए, बीमारी में बुरे वक्त के लिए। तो जब जमा करने का वक्त है, उठने, चलने, दौड़ने, भागने का वक्त है, तो ये हमें पीछे धकेल रहे हैं। इतना धकेल रहे हैं कि इतने मुख्तलिफ किस्म के हरबे आजमा रहे हैं हमें पीछे धकेलने के। ये कामयाब हो जाएंगे अगर आप इनके हाथ आ गए। आपने सिर्फ इतना करना है कि इनको कामयाब नहीं होने देना। आपने सिर्फ इतना करना है कि इनको इनकी चाल पर चलने नहीं देना। आपने सिर्फ इतना करना है कि इनकी बातों में नहीं आना। अगर आपने इनकी बातों में आने की गलती कर ली तो बस फिर आप नुकसान उठाएंगे, फिर आप कभी भी ज़िंदगी में आगे नहीं आ पाएंगे। इनका एक वार आपको अगर पीछे कर गया, फिर आप उठ नहीं पाएंगे। उसी एक वार से बचना है, उसी एक वार को ख़त्म करना है, उसी एक वार से अपने आप को दूर रखना है। ये है आपकी अक्लमंदी। तब इन्होंने चलना सिखाया, अब आपने दौड़ना खुद सीखना है। बड़ी चालाकी की बात है, बस नाजुक है, थोड़ा सा चला दो बस, ठीक है, चल जाएगा। जहां इसके दौड़ने का वक्त आया और ये तेजी से दौड़ रहा है, इसे रोको, कहीं हमसे आगे ना चला जाए, कहीं और ज्यादा आगे ना निकल जाए, कहीं इसका आगे जाना हमें नुकसान ना दे। बाबा तुम अपने घर से खाना खाते हो, हम अपने घर से खाते हैं, Allah सबको अलग अलग रिस्क दे रहा है। तुम कौन होते हो किसी की भी लेग पुलिंग करने वाले, उन्हें पीछे धकेलने वाले? देखो कहीं ज्यादा ना कमा ले, देखो कहीं ज्यादा ना खा ले, देखो कहीं ज्यादा ना जोड़ ले, देखो कहीं जिंदगी में आगे ना बढ़ जाए, देखो कहीं फुल मार्क्स ना ले ले, देखो कहीं शादी में ज्यादा अच्छा ना लग जाए, देखो ना कहीं उनके पास अच्छी सवारी ना हो। बस कहीं आखिरत के बारे में भी सोचा है? वो तो खुद कर सकते हो तुम। इनका तो बस चले तो ये वो भी कर लें कि देखो देखो कहीं सूरह यासीन ज़्यादा ना पढ़ ले, देखो कहीं कुरान ज़्यादा ना पढ़ ले, देखो कहीं Allah की इबादत में कहीं आगे ना बढ़ जाए, चुपके चुपके से कहीं तहज्जुद तो नहीं पढ़ रही, कहीं ये चुपके चुपके से मस्जिद ज़्यादा तो नहीं जा रहा, उस पर इनका कोई रोब नहीं चलता। <laughs> देखिए ना, वो तो आपने फिर खुद ही छोड़ा हुआ है। या आपकी आखिरत की कामयाबी नहीं छीन सकते, दुनिया जितनी मर्जी छीन ले।